नमस्कार। आइए बच्चों, आज हम क्रिया की परिभाषा का ज्ञान लेंगे। क्रिया का मूल रूप धातु है, जैसे पढ़, देख, दौड़, बैठ आदि। कर्म तथा संरचना के आधार पर क्रिया के भेद को हम समझेंगे। इस आधार पर क्रिया के दो भेद अकर्मक क्रिया तथा सकर्मक क्रिया है। अकर्मक क्रिया कर्म रहित क्रिया को अकर्मक क्रिया कहते हैं। जैसे मोर नाचते हैं, लड़कियां गाती हैं। सकर्मक क्रिया वह क्रिया जो कर्म के साथ होती है, जिसमें कर्म की आवश्यकता होती है। जैसे गगन में तारे चमके, रीटा कविता पढ़ती है। सकर्मक क्रिया के दो भेद होते हैं, एक कर्मक, द्विकर्मक। एक कर्मक क्रिया किसे कहते हैं? जो एक कर्मक वाली क्रिया है वह एक कर्मक क्रिया कहलाती है। जैसे आपको वाक्य में क्या प्रश्न करने से उत्तर मिले तो एक कर्मक क्रिया होती है। उदाहरण, राधा चित्र बनाती है, साधु पूजा करता है। यहाँ चित्र तथा पूजा एक कर्मक क्रिया है। द्विकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? दो कर्म वाली क्रिया द्विकर्मक क्रिया कहलाती है। यहाँ हमें क्या किसको प्रश्न करना है। जैसे अक्षय ने बच्चों को कहानी सुनाई, तुम बच्चों को चॉकलेट दो। यहाँ कहानी सुनाई, चॉकलेट दो, यह द्विकर्मक क्रिया कहलाती है। तो मेरे प्यारे छात्रों, आज आपने सकर्मक तथा अकर्मक का ज्ञान प्राप्त किया होगा। धन्यवाद।